कल रात को हम धर्मेश्वर में रुके थे, धर्म पूरी भी कहा जाता इसको, ये धर्मेश्वर मंदिर का हॉल, संत निवास, अच्छी सेवा है यहाँ पे, बहुत बड़ा होल है, कल जादा लोग नहीं थे, हम पांच लोग थे, रच्छा लगा, यहाँ सेवा है बहुत अच् मंदिर और आश्रम बहुत बड़ा बनाया गया है, दोहजर बारा में बना था, यह रसोई घर है, और यहीं पर भोजन प्रसा दी जाती है, दोहजर बारा बनने इसे वज़े से, यहाँ पेड़ भी बड़े हो गई हो, लगाए गए हैं, यहाँ पे रिवा कुंड है, रिवा कुंड आपको दिखाते हैं, उदासीन महराज संतकाशी मुनी, यह दूनी बनाने के लिए हैं इदर, इदर गउशाला है, पर यह है रिवा कुंड, यह रिवा कुंड है, लेकिन आपको एक बाद बता दू, कि रिवा कुंड वो नहीं है, कि मतलब कि पानी इसी में आता है, नहीं नहीं है, नहीं है, कोई तिर्थान है, रिवा कुंड है, जो यहां पर पानी भरा जाता है, जैसे जहनती है, इसमें पानी भरा जाएगा, मैया का में धारा का पानी लाके यहां पर भरा जाएगा, वो रिवा कुंड है, अच्छा है, कॉंसेप्ट अच्छा है, मैया के दर्शन भी हो जाएगे, और स्नान भी मैया का हो जाएगा, यहां बात्रूम की सेवा, धर्मेश और मंदीर में हैं हम, अभी, बाबा जी का धुना, धुनिस्तल, संत श्री काशी मुनी उदासीन जी, देखिए, यहां पर है, उनकी तपस्थली, और मंदीर का परिसर, देखिए, वो सुन्दर है परिसर, और यहां का आपको एक बार बता दू, कि धर्मेश वर जी का क्या महत्मे है, और अग्याश्चा, मादेव जी की लीलाएं की तस्वीर है, बारा जोती लिंग, सुन्दर बनाया गया है धर्मेश वर मंदीर, जन्मकोटी लगे, रगर हमारी करवू संबुन तरहू कुवारी, वाह, कार्तिके स्वामी, त्रिपूर दाहा, शिवगवरी, बहुत सुन्दर सुन्दर पेंटिंग बनाई गई है, दर्मेश वर में, दर्मेश वर मंदीर में, अब दर्मेश वर जी के दर्शन करते हैं, यह है धर्मेश वर जी, दर्मेश वर जी, देखिए पाच पंड़ो, यहां पर, पाच पंड़ो क्यों लगाए गए, यह भी आपको बता देता हूँ मैं, क्योंकि धर्मराज युदिश्टिर जी, इन्हों ने यह स्तापित किया है, यहां धर्म का काम, पुन्य और दान धर्म यहां पर होता था, जब वो अग्यातावस में थे, तब, इसलिए इस गाउं का नाम धर्म पूरी, इस राज्य का नाम धर्म पूरी था, पहले, क्योंकि धर्मराज युदिश्टिर ने यहां तब ध्यान, सादना और दान धर्म आदि किया था, और यह उनिक्रीष तपस्तली है और धर्मराज यूजिस्टीर के नाम से ही धर्मेश्वर महादेव यहाँ पे स्ताफित है सुन्दर शिवलिंग और यहाँ पे जो पेंटिंग बनाई है बहुत सुन्दर सुन्दर है यह देखिए आपे पांच पांडवों की पेंटिंग दर्मराज यूदिस्थिर, वीर, अर्जुन, सहदेव, नकुल और भीम जी राम जी, लक्ष्मन जी और रामेश्वर शुली आप दर्शन कर रहे हैं धरमेश्वर जिलाद देवास एमपी चित्रे के दर्शन, चित्रे देख लीजिए आप कितने सुन्दर सुन्दर है और यह पेंटिंग है जोस्तों नर्मदा मैया का चित्र प्रिसाय समुद्र देव है यहां पे बाल मारकंडे शायद है यह मुझे पता नहीं आप कमेंट में बता दीजिए यह जो दूसरे है जो भाग रहे वो यमराज जी है लेकिन यह जो बालक है मैं नाम भूल रहा हूं का अधर नारेश्वरे यहां पे बारा जो तिलिंग है आप दर्शन कर रहे है धर्मेश्वर जी मंदिर के जो धर्मपूरी में है आज का यह पोखर गाउं है पहले धर्मपूरी था नया बना है अभी वागनेश जी की गुर्ति यह पेंटिंग बहुत सुन्दर बनी है यह मंदिर परिसर बहुत बड़ा है आगे नंदी जी विराजमा ने हनुमान जी संक्ट में है दोनों साइड हनुमान जी है धर्मेश्वर मंदिर के दैशन आपको रहे है जिलादेवास MP यहां भी रूण मोचन हनुमान जी वहां संक्ट मोचन थे यहां रूण मोचन हनुमान जी है यह महाराज यहां पर सेवा देते है क्या नाम है आपका महाराज जी नाम बल्राम जी है बंडारी यह बंडारी जी है मतलब इन्होंने बहुत अच्छा खाना बनाया रात को और बहुत प्यार से सब को खिलाते हैं और बहुत प्यारी प्यारी बाते करते हैं नर्मदे यहर देखिए हस्ते रहते हमेशा और आपको मान नर्मदा ऐसे खुश रखे ऐसे हम परातना करते हैं नर्मदे यहर चलिए अब चलते हैं आगे की तरफ अब हम चलते हैं फते गड़ की तरफ सुन्दर मंदिर है और सुन्दर परिशार फते गड़ की तरफ चलते हैं अब नर्मदे यहर यहां पर कुछ स्लोगंस है कुछ दोहे लिखे हुए देखिए यह बहुत सुन्दर दोहे और यहां पर एक है तरफ फल नहीं खाते नदीन संचे नीर परमात के कारण सादु धराशरीर मतलब समझ में आया तो कमेंट में जरूर लिखिए तीन सवारे जगत को सती संत और शूर तीन बिगाड़े जगत को कामी क्रोधी और कूर यहां बागेश्वरी रेस्टोरंट यहां पर बाबाजी सेवा दे रहे हैं नर्मदेयर रेस्टोरेंट के मालिक यहां पर सेवा दे रहे हैं नर्मदेयर पोहे और जिलेबी परिक्रमवासिय के लिए क्या नाम है आपका काना काना वाह अच्छा नाम है नर्मदेयर यह धरमेश्वर से थोड़ा सा आगे है किलोमेटर आगे मा बागेश्वरी रेस्टोरंट आप आईए तो यहां जरूर आईए जरूर नर्मदेयर नर्मदेयर दोस्तो हम ग्राम बाई में आये है शिंगाजी मंदिर संत शिंगाजी मंदिर सॉरी इंगलिश अकेडेमी में ही मंदिर है यह शिंगाजी महराज जी के दर्शन चरण पादुका के दर्शन और श्री कृष्ण जी के दर्शन शिंगाजी महराज है और उनकी चरण पादुकाएं मद्यप्रदेश में शिंगाजी महराज बहुत बड़े संत है मद्यप्रदेश में कह देश में बड़े संत है लेकिन मद्यप्रदेश में जाना जाता है इनको अरती सिंगाजी महराज जी की यहां पर लिखी हुई देखिए देख लिजिए लिख लिजिए इधर से और यहां पर बदाओ दल्यू जी महराज का अरती यहां अकंड जोत है सिंगाजी महराज जी की चर्वन पादुकाएं महराज जी की जी के सक्षा का शेege डाय जीए जानों साहएं में जानी एां मुτο में जाख अटूश्य जार मुण्यूब्ट ऑैं में आके लिगम के अटूब्स आका समय जाना झर से चाज़ है कि नर्मदी हर अगार देन को अगार भी तो फिर्टी परसंट अधार अधार इनको कम शक्रवाली चाह चीए अधियार, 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 होडरत दे रहे भीचा, अधियार, है अधियार, है पाद सान्य गीविया ना क्या करते बच्चे युदर पढ़ते हो इस एकेड़ेग्मी की बच्चे क्या का नाम है सब का नाम बताओ चलो करन महरी और बाकी और आप फिक है राम राम इंडिया राम इंडिया ठीक है देख लेना और सब्सक्रेब भी कर देना लाइक भी कर कर देना क्या में अब अब नर्मदेहर बाबाजी नर्मदेहर आपका नाम बताएए पहले मेरा नाम जगदिश गवडी और यादो हो सर्वने पीता जी के नाम कोदर जी और माताग नाम रक्षिन आई जी नर्मदेहर आप यहां पे कितनी साल से सेवा कर रहे हैं शिंगाजी महाराज जी के अच्छा सन 2013 से और जूड़े हुए गुरु महाराज से हम करीब करीब हो गया जब से उमर जैनम है कमसंग में इंकाउंट साल की उमर है अच्छा जब से गुरु महाराज को बारे में कुछ जानकरी है साँरि तो विर्फि महाराज के बारे में एंको बता पाएंगे हम बताएं कि इसेर्गी जीका उतार अगारे है इन इनके पीता जी नाम भीमा जी था इनकी बाई के नाम लीमा जी था और इनकी बेन का नाम कृष्णबाई इनकी पतनी धर्म पतनी उनके नाम यहोदा भाई था इनके चाह लड़के थे सद्दू, दिपू, काडू, भोलू, कैसे चाह लड़के थे इनके नाति के नाम दलू अबा था यह सिंगा जी महराज महा एक धोवी रहता था कहां पर इनकी जनम भूमी गाउं में तो उनसे भी इनने बेरभावनी करना पाया बल्लबू बड़ा दुष्ट था यह जब यह जंग इनके चरान जाते थे इनके धोभी के जो घाट जहां कपड़ा दो भूता था वह यह बैठाते थे पानी सब गंद हो जाता था तो इनके कपड़ द्वने में दिक्कत आती इसलिए दो भी इन पर जल्पन करता था तो दो भी ने क्या करा था जब पेट गरब मही जब इनको मानने की कोसिस करी तो इनकी मा बोली धोभी कि में इनको तो गरब में जब जब जनम होगा जब लाड़ा ख़ना जैंगी जब इमार डालो लो तो सिंगाजी महराज ने क्या सूचा एसी जगा वह जनम लिया कि इनका हाथ निलगन दिया बंदब जह कंड़े सन 2016 में बुधवार के रोज सौसओ यह, जब इस जनम हो लुधाट है ऑफ सूचा इस रिख़गज सुला इसे सोलासोला ख़गा और दीन बुधवार धा उस दिन का जनम हुआ और इन ने जम हे मानलो चालेश साल की उमर में इनको मानलो इतना सार मत्या ह्यान हो प्रेंट 15 साल पेंटीं साल के थे जैंप तिसलिए जिन गुरु दिख्षाली अच्छु मंधरं के सी पांच साल में इतना सारे ग्यान होगा कि अधिक बहुत सारी लिलाइं करी कुछ लिलाइं बता पाएं गया इनने क्या करा सुरू में जैसे गुरु दिख्षा ली तो यह मतलब इनके हां जहां राजा के लोगरी करते थे मतीन सो डापु आए मतलब गजुराद के दगर को से खाल आएं कि इनकी बेड़ को लिया रजायाल कि मिट्वान करके जब राद में चोड़ी हो रही तो यह वापस जब आए तो यह 300 आपवरों चोरी करके लेगा आए और राजया को हाध बाग गयर्भा बांध गया तक हमद सी नहीं का पता लागा कि आए और तो इनका पत इनको सब्सक्राइब दिलवा के और इनके बापत फिर आंक भी नेतर भी खोल दिये तो ये वे तीन सो ये धाड़ेती डोकी अगेदा को लोगों ने इन से गुरू दिख्षा लिए और इनने एक मतलब कुवे में जो गव गर गई ती उसको भी एक जीवित निकाली मतलब जो इसको जीवित निकाल दी एक जो धाड़ेती लोगों ने जगाड़ कोट के लोगों ने जो इनसे गुरू दिख्षा ली तो उनके हैं कमसें चालेज-फचास साल के उमर में उसराणी को सोना भाई को गरभ मनलब जने बच्चा नहीं हो रहा था तो चालेज-फचास साल के हैं अधिब क्लिव rarely सुआर जीवित भी जार ओं गार दिया इस इसके बाद मैं बहुत सारी लाणय करके और एक गिंदोला कड़ है चराथ जीवित खूदने में उसकी विन्हाथ्या सभी समान इक जिवु सभी बरोबर है तो बने चाहि बड़ा जनवर हो एक छोटा और हो तो इसको भगवान ने मेंचा दर्शन दिया कि में हमारा काम तुम को करना पड़ाइगा मैं अब खुद कोई याद नहीं मैं जहां भी भग्ता याद करेंगे तो महां हमान स्वयम तुम को ना पड़ाइगा तो इनने फिर क्या करा खजूरी छोड़ के और यह मलेक पीपड़ा करके काम बसाए बीड मुंदी खंडवा ज को मंदिर जो था महां अब बाकी साथकार्ट में सब बाकी बात बाताते हुए मैं तुम को आखरी अंत की बाताता हूं कि यहां साश्ची कि नोटर ब्रक्सन टटप है गुरु भाया के जो मंदिर है वो करीब करीब पांसो औरा सो चुक्या और उस पर जब सी मढ़ बना हु कपूर की जोद जैसी जोद बुजी ऐसे आलकीफाल की आसन पर ऐसी सांथ हो गया और उसको गड़े में बिलकुल बड़ा समाधी मना कपकी में बेठाया गया और उपर सफिर वो समाधी बनाया गया जब से फिर महां एक मेला चालू कर दिया उनका जुनाति था दलूबाव कद बीजिए को बिलकून क्या नरालू यंद समाधी मैल फंब दोख कि तर्स भी तोग बनाया गया और कम स्को गोडर उर, कोड़ शूर और उसके और उर ज्गर मैला हाजरों को wrinkles डील कर ड़ ऐनाया और उसको पर उसको पर लोड़ का मट्सकु अदा तो चारों तरफ जड़ाकार दिखता है चारों तरफ इसा दिखता है कि कोई सिंगा जी सागर होई ये मंदिर कहां पर मंदिर यहां से करीब मालों की दक्सन तट पर खंडवा जिले में बीड मुंदी के पास एक बड़ा से जसा कुछ कफ्रे का गाओं है मार्गेट डेसा इस डेरा काटिक में दुख 1-2 कि दुख 6-6 कि दृष्टर श्रचीया सब्सकियां जब्सक्राइड उख सकतिक में दना के ये कार उन्दी टिर जाणि लीटार की तरन में घाटक जी जी गर औलगे कोते बडैक। मेला लगता है तो तेरास चाउदास पुन्दम तीन दिन दक चीटी और मक्खा और कौवे कुट्ते ये जीव जंत महा मतलब कम से आएक किलोमेटर और चोर जगा मन जाते है एक किलोमेटर जगाम तुम पूर ही मिलेंगे नहीं जाते हैं कि तुम को तीन देन थ्वयम करें ना पड़ागा बिर्मा विष्टू महेर हमेसा जब तक भी आटली चलता रहेगा तो महां ये एक त्यमत का देखना इंगला पबली कैसी बात निमानती है तो महां इतनी मिठे ही चड़ती है मिठे ही घी कुंटल सगी चड़ता है अक्रम जो ही डिश्ट जाते हैं जो एग चड़ जाते हैं कंसकाम हज़्य द्जा लेक जाते हैं जों और जो इनना एक चमतकार जाववा दैस में राजा था उसकी जहाज में बहुत सारे वियाति उपनदे तो वियातरी ज़ाट टूप जब रही ती सांगर के अंदर तो उनने सागर म परचार हर जगह हर देश में होड यह हमारी सुप्काम नहीं है कि धर्मेश्वर से पतेगड की तरब जाते हुए हरे भीरे खेट कि रस्ते में हम भाई होके धर्मेश्वर से बाई होके फतेगड की तरब जा रहे हैं पिर नेमावर कि नर्मदेहर हम अब पतेगड पहुचने वाले मान अर्मदा की जेनती वहीं पर मनाएंगे कौन से घाट पर मनानी है वह सोचेंगे अभी जाके कुछ इलाकों में साथ तारिकों है कुछ इलाकों में आठ तारिकों है अब नेमा और में आठ तारिकों है महेश्वर मंदलेश्वर उस तरफ उमकारेश्वर साथ तारिकों है पतेगड में यह अश्रम है सुन्दर साथ वहां पे बाबा जी के हातों से अभी गरम गरम बनाए उन्होंने अर्मदेहर दोस्तों यह पास के गाउं से ग्रामिन है इनकी मा नर्मदा के लिए आस्ता देखिए भाव दंडवत परिक्रमा नहीं है दंडवत आये है अपने गाउं से दंड मारते हुए मा नर्मदा तक अपने गाउं से बोल नर्मदा माई की बोल रेवा भवानी की आई रेाई आई माई आई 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 नेडी आई नर्मदे आई ओल मानर्मदा की जेव आई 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 मुहन जाठ है कि में सेवा सेकारी संतर निमासा में सेल्समें पत्पर नोपरी करता हूं मेरे पास जो दुखान है जो रासन बातने वाले हैं जी और में मद्यप्रदेश सेकारी कर्मचारी महासंग का जिलाव पाध्यक्स भी हूं ओहो ओहो